इंकलाब अरविंद केजरिवार आमादमी पार्टी आमादमी पार्टी सभी आमादमियों को बहुत बहुत बढ़ाई एक बार जोरदार पुरह देश के आमादमियों के लिए और एक बार पंजाब और गोवा के आमादमियों के लिए भी लगा आमादमिय पार्टी कमाल कर दिया गोवा और पंजाब के लोगों ने आपके बीच में अभी थोड़ी देर में मुक्य मंत्री अरविंद केजरिवाल जी आपके प्रियनिता लोग प्रियनिता आपके बीच में आएंगे बहुत बड़ा दिन है आपके लिए हम सब के लिए देश के लिए देश की राजमीती के लिए पूरे देश में इस बात को अब स्विकारा जा रहा है कि आज केजरिवाल मॉडल आफ गवर्नेंस काम करने का जो केजरिवाल जी का मॉडल है वो अब राष्ट्रिय हो गया इसके लिए आपको बढ़ाई पंजाब के लोगों ने वोट नहीं डाला है पंजाब के लोगों ने मौका दिया है केजरिवाल जी को इसके लिए आपको बहुत बहुत बढ़ाई एक बार जोर से नारा लगाते रहें जब तक केजरिवाल जी आएं यहाँ पे और बताते रहें कि पंजाब से जो हुआ है गोवा से आज जो हुआ है यह एक बड़े बदलाब की है आहट है राष्ट्रिय राजनीती में आमाध्री पार्टी का जो काम है केजरिवाल जी का मॉडल ओफ गवर्नेंस बाबा साहब को बाबा साहब और शहीद भगस सिंग का सपना पूरा करने का जो काम केजरिवाल जी ने शुरु किया है आज पंजाब की जनता ने उस पे महार लगाई है और गोवा की जनता ने बताया है कि हम भी इंतजार कर रहे हैं एक बार बताएं कि बाबा साहब का सपना कोन पूरा करेगा और भगस सिंग्जी का बाबा सह तेरा सपना पूरा बाबा सह तेरा सपना पूरा बगा सिंग तेरा सपना पूरा जोर से केजरिवाल करेंगे पूरा हम सब मिलके करेंगे केजरिवाल जी के साथ करेंगे बगा सिंग तेरा सपना पूरा बगाश सिंग तेरा सपना पूरा बाबा साहब तेरा सपना पूरा बाबा साहब तेरा सपना पूरा बाबा साहब का बगाश सिंग जी का जो सपना था आज पूरा हो रहा है राजनिती आज शुक्षा के लिए स्कूल के लिए, एस्पताल के लिए रोजगार के लिए ब्रश्टाचार के खिलाफ एक आम वैपारी जो ब्रश्टाचार जहिलता है किसान एक मजदूर जो ब्रश्टाचार जहिलता है उसके खिलाफ राजनिती खड़ी हो गई है विकल्प मिल गया है लोगों को अभी तक विकल्प नहीं था आज विकल्प है औ पंजाब के लोगों ने उस विकल्प को एक मौका दिया है फिर से कह रहा हूं कि पंजाब के लोगों ने वोट नहीं डाली है पंजाब के लोगों ने आम आदमी पार्टी को वोट नहीं डाली है पंजाब के लोगों ने केजरिवाल मॉडल आम आदमी पार्टी के मॉडल को का एक मौका दिया है कि ऐसा बहुत तयारी करिये आपके बीच में अब्लिन के अजिरिवाल जी पहुंचने वाले है जोड से नारा लगाके उनको बुलाईए अर्विंद केज्रिवाल आमाद्वी पार्टी भारत बाता की शहीद आजम भगत से दो बार लगाएंगे शहीद आजम भगत से अमर रहे अमर रहे सहीद आजम भगत से अमर रहे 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 अमर र और आपके बीच अरविंद के जुरिवाल जी आपके हर दिल अजीज देश बर्की उम्मी देश्टीय उम्मी अजीज आपके बाराश मता की बाराश मता की इंकलाब इंकलाब वंदेख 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 दोस्तों पंजाब के लोगों ने कमाल कर दिया पंजाब वालेओं तुस्सी कमाल कर दिता वी ओल लव यू पंजाब आज जो पंजाब के नतीजे आएं ये एक बहुत बड़ा इंकलाब है पंजाब के नतीजे बहुत बड़ा इंकलाब है बड़ी बड़ी कुरसियां हिल गई है अज पंजाब के अंदर सुखभीर सिंग बादल हार गए कैप्टन साब हार गए चन्नी साब हार गए प्रकाश सिंग बादल साब हार गए नवजोज सिंग सिद्दू हार गए विक्रम सिंग मजीथिया हार गए पंजाब के लोगों ने कमाल कर दिया दोस्तों बहुत बड़ा इनकलाब है, ये बहुत बड़ा इनकलाब है भगत सिंग ने एक बारी कहा था भगत सिंग ने कहा था आजादी मिलने के बाद अगर हमने सिस्टम नहीं बदला केवल अंग्रेजों को देश से भगा दिया और सिस्टम नहीं बदला तो कुछ नहीं होने वाला दोस्तों दुख की बात है कि पिछले 75 साल से इन पार्टियों ने और इन नेताओं ने वो अंग्रेजों वाला सिस्टम रखा हुआ था लूट रहे थे देश को कोई स्कूल नहीं बनाए कोई हस्पिताल नहीं बनाए लोगों को जान बूज के गरीब रखा गया पूरा का पूरा वो ही अंग्रेजों वाला सिस्टम चल रहा था आम आदमी पार्टियों ने ये सिस्टम बदला है पिछले 7 साल के अंदर हमने ये सिस्टम बढला है हमने इमांधार राज़ीती की शुरुआत किये हमने लोगों के काम की शुरुआत किये अब बच्छों के स्कूल बनने लगे हैं गरीबों के बच्छों को अच्छी शिक्षा मिलने लगी है बाबा साथ बंबेड कर और भगत सिंग जी का सपना पूरा होने लगा है लेकिन दोस्तों यह इतना असान नहीं है यह लोग सारे मिलके बहुत बड़ी-बड़ी ताकते हैं हम लोग तो बहुत छोटे हैं इनके सामने बहुत बड़ी-बड़ी ताकते हैं यह सारी ताकते मिलके आज देश को आगे बढ़ने से रोकना चाहती हैं आपने देखा होगा पंजाब में कितने बड़े-बड़े शड़ेंतर किये गए कितना रोज सुनते थे यह पार्टी वाले अपना वोड़ इसको यहां से ट्रांसफर कर देंगे इसको यहां से ट्रांसफर सारे कथे हो गए आम अदमी पार्टी के खिलाफ सभी कथे हो गए और इनसे बात कर कहते थे एक ही मकसद है सबका आम आदमी पार्टी नहीं आने चाहिए कोई पार्टी आ जाए बड़े बड़े शड्यन तरकी है इन लोगों ने अंत में यह सारे कठ्थे हो के बोले केजरी वाल आतंकवादी है दोस्तो आज इन नतीजों के जरिये जनता ने बोल दिया देश की जनता ने बोल दिया केजरी वाल आतंकवादी नहीं है केजरी वाल देश का सच्चा सपूत है केजरी वाल सच्चा देश भगत है जनता ने अपना नतीजा सुना दिया जनता कह रही है केजरी वाल आतंकवादी नहीं है आतंकवादी तुम लोग हो जो देश को लूट रहे हो सारे मिलके दोस्तों, आज हम सब लोगों को संकल्प लेना है, हम सब लोगों को संकल्प लेना एक नया भारत बनाएंगे एक ऐसा भारत बनाएंगे, जहां एक इनसान दूसरे इनसान से प्यार करेगा, महबबत करेगा, कोई नफरत की कोई जगह नहीं होगी उस भारत के अंदर एक ऐसा भारत बनाएंगे जहां कोई भूखा नहीं सोएगा एक ऐसा भारत बनाएंगे जहां हमारी मा बहने सुरक्षित होंगी एक ऐसा भारत बनाएंगे जहां पर अमीरों और गरीबों के बच्चे को एक जैसी अच्छी से अच्छी शिक्षा मिलेगी एक ऐसा भारत बनाएंगे मुझे बड़ा दुख होता है आज आजादी के 75 साल के बाद हमारे बच्चों को मेडिकल के शिक्षा लेने के लिए युक्रेन जैसे छोटे से देश में जाना पड़ता है हम एक ऐसा भारत बनाएंगे जहां पे खूब सारे मेडिकल कॉलेज खोलेंगे खूब सारे इंजीनिरिंग कॉलेज खोलेंगे हमें कैसा भारत बनाएंगे जहां से भारत के बच्चों को युक्रेन नी जैना पड़ेगा पूरी दुनिया के बच्चे भारत में शिक्षा लेने के लिए आया करेंगे हमें कैसा भारत बनाएंगे आज बहुत सारे लोग मेरे को टीवी में देख रहे होंगे जो जो लोग मेरे को टीवी में देख रहे हैं जितनी महिलाएं देख रही हैं मेरी माँ बहने देख रही हैं जितने युवा देख रहे हैं, जितने किसान देख रहे हैं, जितने मजदूर देख रहे हैं, जितने इंडस्ट्रिलिस्ट देख रहे हैं, जितने व्यपारी देख रहे हैं, जितने लोग आज टीवी पे मुझे देख रहे हैं, उन सब को मैं कहना चाहता हूँ. आप सब लोग मैं जानता हूँ जब आप देखते हो कि किस तरह से नेता और पार्टिया मिलके देश को लूट रहे हैं आपके दिल में भी बड़ा दुख होता है आपको बहुत गुसा आता है इन लोगों के खिलाफ आप भी कुछ करना चाहते हो आज समय आ गया है पहले दिल्ली में इनकलाब हुआ अब पंजाब में इनकलाब हुआ अब ये इनकलाब पूरे देश के अंदर फैलेगा जो जो लोग आजी टीवी देख रहे हैं सब लोगों को मैं कहना चाहता हूँ सारी महिलाएं आम आदमी पार्टी जोइन करें सारे युवां आम आदमी पार्टी जोइन करें सारे किसान आम आदमी पार्टी जोइन करें सारे मजदूर, सारे व्यापारी, सारे उद्योगपती, सब आम आदमी पार्टी जॉइन करें आपको लगेगा कि हम क्या कर सकते हैं एक आम आदमी को लगता है मैं क्या कर सकता हूँ, मैं तो बहुत छोटा हूँ कि आपको पता है कि चरण जी चन्नी जी को आज किसने हराया है भधोर से लाब सिंग उगो के कौन है ये लाब सिंग उगो के मोबाइल रिपेयर करने वाली दुकान में नौकरी करता है मोबाइल रिपेयर करने वाली दुकान में नौकरी करता है उनकी माता जी एक सरकारी स्कूल के अंदर सफाई करमचारी का काम करती है उनके पिता जी खेतों में मजदूरी करती है ऐसे व्यक्ति ने चरंजीत सिंग चन्नी को आज चुनाओं में हराया है आपको पता है नवजोद सिंग सिद्धू को किसने हराया है हमारी एक महिला वॉलंटियर है आम महिला है आम वॉलंटियर है जीवन जोद कोर उन्होंने मजीठिया को भी हरा दिया और उन्होंने सिद्धू को भी हरा दिया तो दोस्तों आम आदमी बड़ी ताकत है मैं बार-बार कहता हूँ इसाम आदमी को चुनोती मद्दो ये जिस दिन खड़ा हो गया बड़े-बड़े इंकलाब आ जाएंगे बड़ी-बड़ी कुरसी आएं जाएंगे तो आज मैं सब लोगों को देश के लोगों को आवान करता हूँ अपनी ताकत को पहचानो खड़े हो जाओ अब इंकलाब लाना है देश के अंदर समय आगया है भारत का 75 साल हम लोगों ने खराब कर दिये अब और टाइम खराब नहीं करना सब लोगों को सब लोग आम आदमी पार्टी जॉइन करो आम आदमी पार्टी कोई पार्टी नहीं आम आदमी पार्टी इंकलाब का नाम है आम आदमी पार्टी भगत सिंग के सपनों को पूरा करने का नाम है मैं आज मेरे छोटे भाई भगवन सिंग मान जी को पंजाब का सीम बनने के लिए बहुत बहुत बढ़ाई देना चाहता हूँ और मैं पूरी उमीद करता हूँ मज़े पूरा विश्वास है कि जो उमीद 90 के पार सीट हो चुकी है अभी तक अभी नतीजे और आ रहे हैं इतना बड़ा बहुमत इतना बड़ा बहुमत यह डर भी लगता है लोगों ने बड़ी उमीदे जताई है लोगों ने बड़ा विश्वास किया है इस विश्वास को हमें तूटने नहीं देना सब को पूरा करना है तो एक तो यह कि हमारे जितने कारे करता हैं मैं बार बार कहता हूं हमें घमंड नी करना हमें एहंकार नी करना हमें बत्तमीजी नी करनी ये लोग हमें गालियां देंगे इन्होंने चुनाम में मेरे को कितनी गालियां दी केजरीवाल के कपड़े खराब हैं केजरीवाल काला है केजरीवाल अंग्रेज है केजरीवाल पता नी क्या क्य से नहीं देना हमें इस देश की राजनीती बदलनी है कोई आपको गाली दे तो बोलो जी गाली आपकी आपको मुबारक मैंने स्विकारी नहीं किया आपकी गाली हमें प्यार और महबत की राजनीती लेके आनी है हमें सेवा की राजनीती करनी है कहीं कोई बिमार दिखे कहीं क कोई मुसीबत में दिखे उसकी मदद करो हमें सेवा की राजनीती करनी है मैं अभी अभी हनुमान जी के मंदिर से आ रहा हूं उनका आशिर्वाद लेने के लिए गया था उनका आशिर्वाद लिया और मुझे पूरी उम्मीड है कि आने वाला समय भारत का समय है और भारत दुनिया का नंबर बन देश बनने से अब कोई नहीं रोक सकता दोस्तों भारत मता की इनकलाब अले की आशिर्वाद इनकलाब आशिक और दॉांष और दो आयो आयो को रो हम प्रिए pogड़ा को एक नहां एका नहां हमें टू आढ़ा रहिए हम बाला आपक की बाला आपक का नहां एका आपक का अ का रहां है